A news update sponsored by RS Academy, second floor, Rama Govind Palace, Sirmaur Chauraha, Rewa.
क्या Madhya Pradesh के विधानसभा नेता प्रतिपक्ष डॉक्टर गोविंद सिंह ने धीरेन्द्र शास्त्री को फर्जी बताया है? दरअसल इस वक्त पूरे देश में एक नाम गूंज रहा है और वो नाम है धीरेन्द्र शास्त्री। हर जगह, हर प्लेटफॉर्म पर यह नाम आपको देखने को मिल जाएगा, या कहें कि धीरेन्द्र शास्त्री इस वक्त देश में ट्रेंड कर रहे हैं। सोशल मीडिया के हर प्लेटफॉर्म पर यह नाम आपको ट्रेंड करता हुआ नजर आ जाएगा, क्योंकि उनका वीडियो वायरल हुआ, चुनौती दी गई और फिर उसके बाद उनके खिलाफ जो जुबानी जंग चल रही है देश में, उसमें अब Madhya Pradesh विधानसभा के नेता प्रतिपक्ष डॉक्टर गोविंद सिंह ने भी एंट्री ले ली है। डॉक्टर गोविंद सिंह ने कहा कि कौन धीरेन्द्र शास्त्री, मैं तो सिर्फ गरीबों के हित में काम करने वालों को प्रणाम करता हूं। उन्होंने इशारों इशारों में धीरेन्द्र शास्त्री को फर्जी होने की संज्ञान भी दे डाली है। पूरे देश में बागेश्वर धाम सरकार के कथावाचक धीरेन्द्र शास्त्री को लेकर बातें चल रही हैं, सभी के जुबान पर यह नाम अभी गूंज रहा है और इसी में अब Madhya Pradesh विधानसभा के नेता प्रतिपक्ष डॉक्टर गोविंद सिंह ने भी एंट्री ले ली है। ग्वालियर में नेता प्रतिपक्ष डॉक्टर गोविंद सिंह ने मीडिया से बात करते हुए, चर्चा करते हुए इस विषय पर, कथावाचक धीरेन्द्र शास्त्री के विषय पर चर्चा करते हुए कहा कि कौन है ये धीरेन्द्र शास्त्री, मैं जानता नहीं हूं। कौन सा धीरेन्द्र शास्त्री मैंने भी सोशल मीडिया पर ही देखा है। नेता प्रतिपक्ष ने इशारों इशारों में ही शास्त्री को फर्जी करार दे दिया। उन्होंने कहा कि वे सिर्फ गरीबों, आम व्यक्ति और जरूरतमंदों की मदद करने वाले शास्त्री को ही प्रणाम करते हैं। फर्जी शास्त्रियों के लिए उनके यहाँ कोई जगह नहीं। डॉक्टर गोविंद सिंह ने कहा कि मैंने मीडिया पर ही देखा है, छत्तीसगढ़ में ही चुनौती दी गई, अगर उन्हें कोई जादू टोना आता है तो करके दिखाएं। ये बड़ा बात, ये बड़ी चुनौती अब डॉक्टर गोविंद सिंह के द्वारा भी दे गई, दी गई है। नेता प्रतिपक्ष डॉक्टर गोविंद सिंह के द्वारा भी धीरेन्द्र शास्त्री को दी गई है। कहा गया है कि उन्हें अगर कोई जादू टोना आता है तो वह करके दिखाए। इसके साथ ही नेता प्रतिपक्ष अध्यक्ष डॉक्टर गोविंद सिंह ने शिवराज सरकार पे भी जमकर निशाना साधा। इसके बाद उन्होंने भाजपा पर निशाना साधा। Madhya Pradesh में स्थितियों को लेकर सवाल पूछे और सीधा निशाना Madhya Pradesh के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान पर उन्होंने साधा। लेकिन बड़ी बात यह रही कि उन्होंने भी चुनौती दी है एक तरह से। उन्होंने सीधे तौर पे कहा कि अगर कोई जादू टोना आता है तो करके दिखाए, यानी कि नेता प्रतिपक्ष डॉक्टर गोविंद सिंह भी अब धीरेन्द्र शास्त्री से प्रमाण की मांग कर रहे हैं। लेकिन साफ तौर पर देखा जा सकता है कि देश में अलग-अलग बातें चल रही हैं, अलग-अलग रिएक्शन धीरेन्द्र शास्त्री को लोग लेकर दे रहे हैं। जिस तरह से वीडियो वायरल हुआ, नेशनल मीडिया में भी अभी धीरेन्द्र शास्त्री एक बड़ा चर्चा का विषय बने हुए हैं और सभी लोगों की जुबान पर बागेश्वर धाम सरकार के कथावाचक धीरेन्द्र शास्त्री को लेकर चर्चाएं हैं। अब देखना होगा कि क्या भाजपा भी इसको लेकर कोई बयान देती है, क्योंकि जिस तरह से Madhya Pradesh की राजनीति में और Madhya Pradesh में धीरेन्द्र शास्त्री को लेकर चर्चाएं चल रही हैं, डॉक्टर गोविंद सिंह ने अब धीरेन्द्र शास्त्री को लेकर ये बयान दिया है, तो इसके बाद ये देखा जा सकता है, ऐसा संभावना हो, लगाया जा सकता है कि हो सकता है कि भाजपा के द्वारा, भाजपा के किसी नेता के द्वारा भी धीरेन्द्र शास्त्री को लेकर कोई बयान दिया जाए या नेता प्रतिपक्ष के इस बयान पर कोई रिएक्शन आए। देखना ये बहुत दिलचस्प होगा। तमाम ऐसी खबरों और जानकारी, जानकारियों के लिए Vindhya टाइम्स के साथ बने रहें। बहुत बहुत धन्यवाद।
A news update sponsored by RS Academy, second floor, Rama Govind Palace, Sirmaur Chauraha, Rewa.